Good evening everyone, welcome to YouTube channel of ambitiousbaba.com. So banking and financial awareness जो सीरीज चल रही है हम लोग की, उसके हम लोग आज एक पड़ाव पे पहुंच गए। We are on the half middle way, class number 10। और आज का टॉपिक है what is bond, bond क्या होता है और बॉन्ड्स के टाइप क्या होते हैं, तो इसको हम लोग देखेंगे। और जैसा कि हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि टेंथ वीडियो के बाद हम लोग जितने भी सीरीज को कवर किए हैं, वन से लेके क्लास वन से लेके क्लास टेन तक के छोटा सा एक रिकैप सेशन ले लेंगे, ठीक है। अगला जो वीडियो बनाएंगे क्लास इलेवन में, उसमें एक दो स्लाइड का रिकैप सेशन ले लेंगे और थोड़े से क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए क्लास देखते हैं, class number ten, what is bond and the types of bond. और उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी और आप लोग को अभी तक समझ में आ रहा होगा banking and financial awareness class. अगर कोई भी डाउट है, किसी भी टॉपिक में डाउट है अभी क्लास वन से क्लास टेन के बीच में, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के उस टॉपिक को हम लोग उसको फिर से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो आज बेसिकली बेसिक्स ऑफ bond समझना है। ये bond नॉर्मल bond है, जेम्स Bond नहीं, ठीक है। तो bond का बेसिक्स को हमको समझना है और their types and the features we need to understand कि क्या होता है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, इसके फीचर्स क्या होते हैं, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। What is bond? Bond है क्या? जब भी आप bond का एक अगर वर्ड यूज करते हो तो bond का मतलब होता है एक और दूसरे के बीच का रिलेशनशिप। क्या, कैसी बॉन्डिंग है आपकी, पूछते हैं ना कॉमन लैंग्वेज में, बॉन्डिंग कैसी है, क्या bond रहा आपका। Bond मतलब एक एग्रीमेंट, एक और दो, ए, नंबर ए और नंबर बी के बीच में कैसी बॉन्डिंग है, ठीक है। तो इसको bond को हम यहाँ पर भी सिंपलर टर्म से डिफाइन करेंगे, fixed income security, fixed income की guarantee security, regular fixed interest और प्रिंसिपल ऑन मैच्योरिटी। यह है क्या बेसिकली, किसको मिलती है? Government को, कंपनी को और अदर एंटिटीज को। कौन देता है? इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर्स कैसे देता है? लोन देता है। जब लोन देता है इन्वेस्टर, जब लोन देता है तो bond के अगेंस्ट देता है। तो ये सब तो यही आपको बस जो स्लाइड देख रहा है उसमें समझाने के लिए। अब इसके फिर से हम लोग जैसा कि हर बार करते हैं, आप लोग इसकी चीज को एक बार डिग डाउन कर, डीप डाउन करते हैं, डीप ड्राइव करते हैं। डीप ड्राइव करने का मतलब क्या है? देखो, कोई भी कंपनी, कोई भी कंपनी जब स्टार्ट होती है या उसे कुछ काम करना होता है, इन्वेस्टमेंट करना होता है, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए उसे पैसे की जरूरत होती है, और पैसा या तो उसके पास जब होता है तो वो अपने इन्वेस्ट कर लेती है। अगर उसे पैसे की जरूरत है तो पैसे लेने के सिर्फ दो तरीके होते हैं कंपनी और इंस्टीट्यूशन या किसी भी इंडिविजुअल्स को। या तो वो अपने इस कंपनी के शेयर्स को, स्टॉक्स को, जिसको इक्विटी के नाम से आते हैं, इक्विटी बेस्ड बोलते हैं, इक्विटी को मार्केट में लॉन्च कर देती है और अपनी भागीदार को खोज लेती है। भागीदार मतलब अपने पार्टनर्स को खोज लेती है, जो भी जितना शेयर लिया वो उसका उतना पार्टनर, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे क्या होता है कि आप अपने कंपनीज को के कंपनीज के शेयर्स को दूसरे के साथ, कंपनीज के शेयर को दूसरे के साथ पार्टनरशिप करते हो, ठीक है। आपने कंपनी में शेयर्स निकाल दिया और आपके बहुत ढेर सारे पार्टनर्स बन गए, लेकिन जो भी इस पार्टनर्स ने आपको पैसा इन्वेस्ट किया वो आपके पास पैसा आ गया। या तो एक तरीका है। दूसरा मनी लेने का जो सिंपल तरीका है, आपको लोन लेना होगा, किसी भी कंपनी या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को लोन लेना होगा। लोन लेने के लिए या तो वो बैंक के पास जाएगा, RBI बैंक के पास जाएगा कि मुझे लोन दे दो, बैंक लोन देगी उसको इंटरेस्ट रेट के साथ। या एक जो दूसरा तरीका होता है कि आप क्या करो, ये लोन आप पब्लिक से ले लो, कॉमन पब्लिक, कम आम जनता से पैसे ले लो। आम जनता आपको पैसा किस गारंटी पे देगी? आम जनता अगर आपको पैसे दे रही है तो आम जनता के पास क्या प्रूफ रहेगा कि आपने उसे आपने आपसे आपने उनसे पैसा लिया है, आपने पब्लिक से लोन लिया है, वो आप कैसे बताओगे? गवर्नमेंट कैसे बताएगी, कंपनीज कैसे बताएगी, कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कैसे बताएगी? इसके लिए वो एक bond को इशू करते हैं। अब हम लोग पहुंच गए टॉपिक पे अपने। bond को इशू करते हैं मतलब एक एग्रीमेंट को इशू करती है गवर्नमेंट, कंपनी या कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पब्लिक को, यूजर्स को। ये bond आप रख लो, ये bond के टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, ये बॉन्ड्स के टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इस bond के आप बियरर हो और आपको ये bond के तहत टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंगली आपका रीपेमेंट होगा, आपके लोन का रीपेमेंट होगा विद इंटरेस्ट, ठीक है। तो इससे फायदा क्या हुआ? इससे देखो विन विन सिचुएशन बोलते हैं, ऐसे सिचुएशन को विन विन सिचुएशन बोलते हैं। पब्लिक जो पैसा लगा रही है उसे भी प्रॉफिट दिखता है कि ठीक है हमने पैसा किसी को दे रहे हैं, जब उसको रिटर्न में आएगा तो मुझे इंटरेस्ट के साथ मिलेगा, अगर उसे अच्छा दिख रहा है तभी वो लेगा। गवर्नमेंट और कंपनीज को और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को क्या फायदा है कि जो पैसा वो मार्केट में वो बैंक से लोन लेने में उसे लेना था, जिसका हाई इंटरेस्ट रेट उनको रीपे करना था, वो वो इंटरेस्ट जो है क्या कहते हैं वो पब्लिक से लेकर आराम से काम कर लेंगे, ठीक है। तो दोनों के लिए ही ये गुड गुड सिचुएशन है। That is known as the bond. मुझे लगता है ये bond का आपका कंसेप्ट यहाँ क्लियर हो गया। तो आगे देखते हैं किसी भी bond का की फीचर्स क्या है। कोई भी bond देखो, bond एक सबसे पहले समझने की जरूरत है, bond जो है ना बहुत ही सिक्योर डॉक्यूमेंट है, सिक्योर्ड कैटेगरी है। आपके पास गवर्नमेंट के द्वारा या किसी भी कंपनी या किसी भी इंस्टीट्यूशन के द्वारा एक प्रूफ डॉक्यूमेंट है कि मैंने इन्हें पैसे दिया है, मुझे इस इंटरेस्ट रेट पे मुझे इतनी मेच्योरिटी टर्म के बाद मिलनी चाहिए। तो ये सब जो मैं bond बोल रहा हूँ, जो गवर्नमेंट या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको bond दे रही है, उसमें क्या जरूरी है? उसमें जरूरी है पार वैल्यू, उसमें जरूरी है कि फेस वैल्यू, कितने का bond आपने लिया है, ये चीज़ होना चाहिए ना। कल को अगर मैं आपको एक डॉक्यूमेंट दे दूं, मतलब ये ऐसी बात हो गई कि आपके पास करेंसी नोट है और उस नोट पे कुछ भी जिक्र नहीं लिखा हुआ है कि वो दस रुपये की पाँच रुपये, अगर पचास रुपये लिखा होगा तभी तो उसकी वैल्यू पचास की होगी, दस लिखा है तभी तो उसकी वैल्यू दस की होगी। अगर ऐसा गवर्नमेंट बनाना शुरू कर दे कि एक टेम्पलेट का नोट बनाने लगे, बोले कि कुछ का दाम दस है, कुछ का दाम बीस है, कुछ का दाम पचास है, कैसे पता चलेगा?
नहीं पता चलेगा ना, या ब्लैंक रहेगा तो। तो bond में सबसे पहले पार वैल्यू का होना बहुत जरूरी है, ठीक है, विच मीन्स कि what amount to be paid at the maturity. कल को आप पीछे नहीं हट सकते, जितना आपका पार वैल्यू रहेगा, फेस वैल्यू रहेगा, वही अमाउंट आपको मिलेगा। सेकंड क्या है कि कूपन इंटरेस्ट रेट है, अगर उसमें फिक्स्ड वैल्यू नहीं किया गया कि कितना मिलेगा तो कम से कम आपने कितने में खरीदा है और इसको कितने परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ उसको रिपे होगा, ये चीज़ें लिखनी होनी चाहिए। कूपन इंटरेस्ट रेट होना चाहिए, ठीक है, paid by the issuer. Maturity date कब होगा, कल को आप bond लेके, आज आपने आज bond ले लिया, कल आप उसको bond को रिपेमेंट के लिए चले गए कंपनी के पास, तो कंपनी तो आपके पैसे लेकर, कोई भी आदमी पैसा लेता है तो उससे कुछ जरूरत होती है, ठीक है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए लेता है। आपसे अगर वो दस हज़ार रुपये लिया है और इस तरह करके कई लोगों से दस हज़ार रुपये लिया है, उसके पास एक लाख रुपये दस लाख रुपये का टोटल मनी हो गया है, तो उस मनी को वो कहीं इन्वेस्ट करता है, उस इन्वेस्ट से इन्वेस्टमेंट से जो प्रॉफिट आता है उस प्रॉफिट को शेयर करने के लिए शेयर किया जाता है, ठीक है। तो अभी वो दस लाख रुपए अभी यहाँ पे इन्वेस्ट कर ही रहा है, अब उसको लॉन्ग टर्म में दस, दस साल के बाद का प्लान है उसके पास, और तब तक आप उसके नेक्स्ट नहीं पहुंच जा रहे हो कि आपने जो bond दिया था मुझे पैसे वापस कर दो, तो ये क्या होगा, उसे लॉस होगा ना। तो इस तरह इसलिए bond में एक मैच्योरिटी डेट लिखी जाती है कि इस डेट पे जब वो मैच्योर हो जाए तभी आपको पैसा मिलेगा, उसके पहले आप आओगे तो वो डॉक्यूमेंट का डॉक्यूमेंट वैलिडिटी नहीं, डॉक्यूमेंट ने बोला है कि आपको पैसे इसी मैच्योरिटी डेट के बाद मिलेंगे। इशू डेट क्या है, अब इशू डेट किस डेट पे इशू हुआ है ये बिल्कुल बिल्कुल जिक्र होना चाहिए आपके bond पे, ठीक है। Yield to maturity, rate of return, rate of return जो भी रहेगा, रेट ऑफ रिटर्न क्या रेट ऑफ रिटर्न रहेगा, क्या प्रॉमिस्ड यील्ड है। यील्ड मतलब देखो आउटपुट होता है, आउटपुट टू मैच्योरिटी मतलब क्या आपको मिलना है, वो चीज़ें उस पर काफ़ी मेंशन रहती है, क्लियरली मेंशन रहती है, ठीक है। तो bond की ये सब की फीचर्स हैं, ठीक है। ये चिप्स देखने के बाद से इसीलिए कभी भी कभी अभी आप किसी भी कंपनी का, प्राइवेट कंपनी या गवर्नमेंट कंपनी के जब bond खरीदते हो तो आप इन सब चीज़ों को वेरीफाई करते हो। तो किन किन चीज़ों को वेरीफाई करते हो, पार वैल्यू को वेरीफाई करते हो, मैच्योरिटी डेट वेरीफाई करते हो, इशू डेट वेरीफाई करते हो, यील्ड वेरीफाई करते हो, कूपन इंटरेस्ट रेट वेरीफाई करते हो, ठीक है। फिर आता है बात basis for the comparison stocks and the bond. अभी मैंने आपको पहले ही स्लाइड्स में जब इसका जिक्र किया था तो बहुत ही क्लियरली बताया था कि देखो पैसे कमाने के, मनी किसी भी कंपनी को पाने के दो तरीके होते हैं, या तो वो अपने शेयर्स को मार्केट में लॉन्च कर दे, that is stock, that is stock, that is equity. लेकिन इसमें एक चीज हमेशा रहता है कि आपके जो भी पार्टनर्स रहते हैं वो आपके पार्टनर बन जाते हैं। जो भी इन्वेस्टर होता है, इन्वेस्टर आपका पार्टनर होता है। पार्टनर मतलब ऐसा नहीं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पार्टनर, एक परसेंट का भी पार्टनर हो सकता है, दो परसेंट का भी पार्टनर हो सकता है, या आपके सिर्फ नंबर ऑफ एक शेयर्स का पार्टनर हो सकता है। पार्टनर पार्टनर होता है, ठीक है, हो गया। दूसरा तरीका क्या बताया, दूसरा तरीका मैंने आपको ये bond का बताया है। तो यही जो आप यहाँ पे देख रहे हो ना, स्टॉक्स और bond के बीच का डिफरेंस, ये यही डिफरेंस है जो कि इस मनी लेने के दो तरीके में डिफरेंस है, ठीक है। एक एक करके देख लेते हैं। Stocks are the financial instrument that carries ownership interest. अब ओनरशिप इंटरेस्ट कैरी करता है क्यों? अब इसमें किस किस में क्या होता है कि कंपनी के प्रॉफिट और लॉस के साथ आप कंपनी के साथ होते हो।
प्रॉफिट और लॉस के साथ आप कंपनी के साथ होते हैं। उसका मतलब अगर कंपनी प्रॉफिट कर रही है तो आपको भी जाहिर सी बात है कि आपको उसका आपका शेयर्स के दाम बढ़ेंगे, आपको भी प्रॉफिट होगा। कंपनी के बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कर रही है तो आप भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में हो। कंपनी अगर लॉस कर रही है तो आप कंपनी के लॉस में हो। लेकिन ये इक्विटी बेस्ड होता है, इसीलिए इसमें बहुत ज़्यादा लोग, मतलब लोग तो इसमें इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि इसमें रिस्क, इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत अच्छा होता है। इसमें क्या होता है, थोड़ा सा आपका रिस्क फैक्टर जो है कम होता है, थोड़ा सा इसमें रिस्क फैक्टर कम होता है क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट आपको फिक्स्ड रहती है। इस, इसलिए इसको पहले स्लाइड में बिल्कुल सामने लिखा गया था, it's a fixed income security, ये सिक्योरिटी का वर्ड इसलिए यूज किया गया था, ठीक है। फिर issued by the companies, stock जो होते हैं कंपनी के द्वारा इशू होते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट के शेयर्स तो नहीं होते ना, गवर्नमेंट अपने शेयर्स में भागीदारी नहीं बनाएगा, क्योंकि जब कंपनी के जो शेयर्स होते हैं वो आपके फिर डिसीजन लेने में भी the holders getting voting rights, ठीक है। तो गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहेगी कि आप उनके वोटिंग राइट्स या उनके किसी भी पॉलिसीज में आप उनके पार्टनर बनो। तो गवर्नमेंट जनरली क्या करती है, bond को इशू करती है। लेकिन bond जो है कंपनी भी, प्राइवेट कंपनियां भी bond इशू कर सकती हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी कंपनी bond इशू करती है, ठीक है। इस केस में क्या होता है, ये इक्विटी इंस्ट्रूमेंट है और ये डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है। डेप्ट मतलब लोन इंटरेस्ट, लोन इंस्ट्रूमेंट है। जनरली क्या है, ये आप लोन दे रहे हो तभी तो आपको bond मिल रहा है। इसका रिटर्न क्या है, डिविडेंड है, इसका रिटर्न इंटरेस्ट बेस्ड है। Is the return guaranteed? No, no, जैसे मैंने यहाँ समझाया, नो। आप कंपनी के साथ जीते हो और आप कंपनी के साथ डूबते हो, ठीक है। इसमें आपकी इंटरेस्ट रिटर्न की गारंटी होती है बॉन्ड्स में, ठीक है। ओनर जो होता है उसको क्या बोलोगे आप, स्टॉक होल्डर, शेयर होल्डर्स, लेकिन इसमें bond होल्डर्स, आपका किसी कंपनी का कोई राइट नहीं है, आप बस उनकी कंपनी के एक bond को लेके आगे पीछे घूमते रहते हो, ठीक है। तो bond होल्डर्स जनरली क्या होते हैं, कंपनी के लेंडर्स होते हैं, जो जो दिए, जो दिए रहते हैं प्रॉफिट, और स्टॉक होल्डर्स जो होते हैं जनरली ओनर होते हैं कंपनी के, ठीक है। और इसका मार्केट क्या है, सेंट्रलाइज मार्केट है, और इसका ओवर द काउंटर आप बॉन्ड्स को खरीद सकते हो, ठीक है। तो ये कंपैरिजन चार्ट है, इसको अच्छे से पढ़ लो और इसको अच्छे से समझ लो, आ, इसको देख लेना, क्योंकि क्वेश्चंस कुछ इस तरीके से भी आ जाता है कि आपको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि जनरली ये स्टॉक्स है या bond है, या कभी पूछा जाएगा स्टॉक्स में स्टॉक्स की कौन सी कैटेगरी इसमें एप्लीकेबल है, और is the return guaranteed yes यहाँ पे कर देगा तो वो एक फॉल्स आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप देख लोगे। अब हम जब bond की जब bond की बात कर रहे हैं तो bond में ध्यान देने वाली चीजें हैं कि दो तरीके का bond बहुत ही ब्रॉडली कैटेगराइज किया गया है, corporate bond and the government bond. Corporate bond कोई भी प्राइवेट कंपनी इशू कर सकती है, और जैसा कि मैंने बताया आपको प्राइवेट कंपनीज में जब ये करेगी तो हायर रिस्क रहेगा, क्योंकि रिस्क क्यों है, क्योंकि इस कंपनी का क्या फ्यूचर है ये आपको बहुत ही डिसाइड करना है, क्योंकि पैसे आपको तभी मिलेंगे, हालांकि फिक्स्ड इनकम आपको मिल जाएगा, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट, रेट आपने, आप अगर दस हज़ार रुपये लगा के आज से दो साल बाद भी दस हज़ार रुपये पाओगे तो आपके ये पैसे तो आप तो अगर अपने सेविंग अकाउंट में रखे रहते तो उससे ज़्यादा आपको इंटरेस्ट मिल जाता, तो आप इस तरह का रिस्क नहीं लेना चाहोगे ना। तो कॉर्पोरेट bond में रिस्क जरूर होता है, लेकिन हाई रिटर्न रहता है। और एक चीज़ और यहाँ बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है कि बहुत सारी कंपनियाँ, प्राइवेट कंपनियाँ जो हैं अपने अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट को फ्लक्चुएट करती है। देखो रेटिंग, ये तो पूरी पूरी कहानी कॉर्पोरेट bond की डिपेंड है कंपनी के रेटिंग पे और रेपुटेशन पे।
कंपनी की रेटिंग या रेपुटेशन पे। अगर कोई कंपनी है उस चीज़ की रेटिंग बहुत अच्छी नहीं है, इसकी रेटिंग मान लो दो रेटिंग है आउट ऑफ फाइव, बस एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है कि वो आपको ल्योर करने के लिए हायर इंटरेस्ट दिखलाएगा, हायर इंटरेस्ट दिखलाएगा। लेकिन जब आप इस कंपनी के रेपुटेशन पे जाओगे दो है, तो एक रिस्क उसके साथ हमेशा इन्वॉल्व रहेगा, हायर रिस्क इन्वॉल्व रहेगा, ठीक है। अमेजॉन पे आप कुछ सामान खरीदते हो ना, अमेजॉन पे सामान खरीदते हो, किसी किसी सेलर का जो रेटिंग है काफ़ी कम होता है, लेकिन अगर आप देखोगे तो उसका उस आइटम के लिए, उस आइटम के लिए प्राइस कम होता है बाकियों से। क्यों? क्योंकि कुछ तो ल्योर करेगा ना, जब तक आप उसको खरीदोगे नहीं। अगर उसकी रेटिंग वन है और उसकी प्राइस सबसे हाई है, कोई लेगा क्या? कोई नहीं लेगा ना। तो अगर उसकी रेटिंग अगर कम है तो उसको प्राइस अपनी क्या कहते हैं कम से कम लो रखनी होगी। तो जब तक, जब तक सामने पब्लिक को कोई भी प्रॉफिट नहीं दिया जाएगा तब तक कंपनी पब्लिक नहीं जाएगी, ठीक है। गवर्नमेंट bond के केस में क्या होता है, रिस्क तो बहुत लोअर आता है लेकिन रिटर्न भी लोअर रहता है उसके साथ साथ। तो अगर आपकी रिस्क एपेटाइट, रिस्क एपेटाइट मतलब रिस्क की भूख अगर कम है, तो आप गवर्नमेंट bond को बहुत ही आराम से लेकर बिल्कुल सुकून से और चैन से जी सकते हो, ठीक है। रिस्क भी कम रहेगा, रिटर्न भी कम रहेगा। तो ये है bond का मतलब, कहने का मतलब। Types of corporate bond, types of corporate bond क्या होता है? डिबेंचर्स bond, ठीक है। डिबेंचर्स bond का होता है bonds for which no specific asset of the corporation are placed as a backing. मतलब इसमें जो है आपके जब भी bond लेते हैं तो इसमें कोई भी बैकिंग नहीं होता, कोई भी बैकिंग नहीं होता, मतलब कुछ भी गारंटी नहीं होता, ठीक है। और अगर मॉर्टगेज bond की बात की जाए, जो मॉर्टगेज bond की, इसमें प्लेज स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है। मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल के तौर पे आप इसको डिबेंचर bond और देखो जनरली ये अनसिक्योर्ड bond है, अनसिक्योर्ड की कैटेगरी में आता है डिबेंचर बॉन्ड्स, और ये सिक्योर्ड की कैटेगरी में आता है, ठीक है। एक छोटे से एग्जांपल से आपको इसको मैं क्लियर करता हूँ, ठीक है। आप कार लेने जाते हो, आप कार लेने जाते हो, बैंक से कार के लिए कार लोन लेते हो, बैंक आपको हैप्पीली दे देता है, देखते हो ना, बहुत आराम से बैंक दे देता है। क्यों देता है? बैंक को ये पता है कि कल को अगर आप रीपे करने के, करने में फेल हो गए तो एटलीस्ट आपके इस कार को सेल करके बैंक पैसे रिकवर कर लेगी, बैंक पैसे रिपेयर कर, रिपे कर लेगी, ठीक है। ये कौन सा हुआ? ये ये जो तरीका हुआ ये मॉर्टगेज bond हुआ। आपके पास कुछ एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी है जिसने आपको, जिसके तहत आपको पैसे दिए गए हैं, और कल को अगर आप नहीं रिपे कर पाते हो तो बैंक के पास एक कुछ ना कुछ आपके एसेट्स हैं जिससे वो रिपे कर सकता है। डिबेंचर bond, जैसे एजुकेशन लोन आपने सुना होगा, बहुत एजुकेशन लोन जो है, एजुकेशन लोन के केस में क्या होता है, एजुकेशन लोन में कोई भी स्पेसिफिक एसेट नहीं है, बैंक को ये लोन देना होता है एजुकेशन के लिए। और कल को अगर ये स्टूडेंट, कल को ये स्टूडेंट अगर ये रिपे करने में फेल हो जाता है, उसे जॉब नहीं लगती या किसी भी कारण से वो रिपे नहीं करता है, तो क्या आप उससे एजुकेशन वापस ले लोगे?
एजुकेशन तो वापस नहीं सकता ना, ये इंटेंजिबल है, इसे कोई एसेट नहीं है। तो ये क्या होता है, ये डिबेंचर्स bond होता है, इसीलिए इसको अनसिक्योर्ड bond बोलते हैं और उसको सिक्योर्ड bond बोलते हैं, ठीक है। फिर आती है बात कन्वर्टेबल बॉन्ड्स की। कुछ बॉन्ड्स में क्लियरली लिखा जाता है ये bond सिर्फ आपको तीन साल के लिए मिल रहा है, इसके बाद ये bond जो है डिबेंचर से मतलब अनसिक्योर्ड से bond में कन्वर्ट हो जाएगा। इस तरह का मतलब अनसिक्योर्ड से सिक्योर्ड में ही कन्वर्ट होता है। इस तरह के जो बॉन्ड्स होते हैं उसको कन्वर्टेबल बॉन्ड्स कहते हैं। मतलब एक टाइप से दूसरे टाइप में जब bond कन्वर्ट हो जाए उसको कन्वर्टेबल बॉन्ड्स बोलते हैं। कॉलेबल बॉन्ड्स के केस में क्या होता है, कॉलेबल बॉन्ड्स के केस में bond that may be called in and the principal repaid at the specified times और the under the condition specified bond when it is issued. मतलब ये जब bond जब इशू होता है उस समय ये बिल्कुल क्लियरली बता दिया जाता है कि जब मेरा इंटरेस्ट रेट या आपका प्रिंसिपल अगर दस हज़ार पहुंच गया तो मैं इसको कभी भी कॉल कर सकता हूँ, कभी भी कॉल कर सकता हूँ। मतलब कंपनी ये बोल देती है कि कंपनी को जब पता है कि मान लो कंपनी किसी चीज़ में ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रही है जिसमें कंपनी को ही अभी अनसर्टेनिटी है कि आगे प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, तो उस केस में क्या करती है, वो कॉलेबल बॉन्ड्स को इशू कर देती है। कॉलेबल bond को इशू करने का मतलब है वो बोल देती है कि अगर दस हज़ार से अगर जैसे ही आपका ग्यारह हज़ार होगा तो आप कम से कम अपने bond को कॉल कर सकते हो, हम आपको कॉल bond को बेच देंगे। लेकिन ये सब जो भी क्राइटेरिया है, टर्म्स एंड कंडीशन है, ये बहुत ही बहुत ही स्पेसिफिकली जो है bond में मेंशन रहती है इशू करने के समय ही। तो ये सब चीज़ें देखने वाली होती है, ठीक है। देखो अगर आप इसको यूजर एंड से देखो ना तो ठीक इसका एक एग्जांपल आपको मैं बता देता हूँ, स्लाइड में नहीं है। पुटेबल बॉन्ड्स भी होता है। पुटेबल बॉन्ड्स में क्या होता है, इन्वेस्टर को इन्वेस्टर अपना एक शर्त रखता है कि जैसे ही मेरा दस हज़ार से जो है अगर नौ हज़ार हुआ तो मैं अपने बॉन्ड्स को वापस ले लूंगा। तो ये पुटेबल बॉन्ड्स भी होते हैं, ठीक है। इसका अपोजिट होता है कॉलेबल बॉन्ड्स का, ठीक है। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जानने के लिए जानो आप लोग, ठीक है। फिर types of bond markets, bond market, bond market कहाँ से है, bond की बाजार कहाँ है? तो bond की बाजार लगती है दो तरीके से। एक प्राइमरी मार्केट जिसमें इन्वेस्टर जो है डायरेक्ट जाता है बोरोवर जो है के पास, ठीक है। मतलब बोरोवर जो है जिसको पैसे चाहिए वो इन्वेस्टर के पास सीधे पहुंचता है और बोलता है कि मेरे मार्केट में ये शेयर्स, मेरे स्टॉक्स या बॉन्ड्स जो हैं लॉन्च हो गए हैं, आप इसको खरीद के आप इन्वेस्ट कर लो। ये होता है प्राइमरी मार्केट, जहां पे बोरोवर और इन्वेस्टर का हैंड शेकिंग होता है। बोरोवर और इन्वेस्टर का क्या होता है, हैंड शेकिंग। हैंड शेकिंग मतलब वन टू वन कनेक्शन होता है। लेकिन सेकेंडरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता है मार्केट के बारे में, तो वो क्या करते हैं जनरली जो यूजर्स होते हैं वो म्यूचुअल फंड में पैसा लगा देते हैं, म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं। और म्यूचुअल फंड अल्टीमेटली क्या करता है, म्यूचुअल फंड इस तरीके के बॉन्ड्स में पैसा लगाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो यूजर होता है वो ही is unaware of the complete market. इस केस में यूजर को मार्केट के बारे में बहुत अच्छी खासी समझ होनी चाहिए। Understanding of the market should be clear. यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग ऑफ मार्केट का कोई मतलब ही नहीं है, वो बस अपने सिक्योर्ड किसी म्यूचुअल फंड में गया, म्यूचुअल फंड में खरीद लिया, और म्यूचुअल फंड में खरीद लिया तो वहाँ से जो भी उसके बॉन्ड्स के जो रेट बढ़ेंगे घटेंगे वो सब म्यूचुअल फंड की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो कहने का मतलब है कि जब कोई एक इंटरफेस, एक एजेंट बीच में इन्वॉल्व हो जाता है, प्राइमरी केस में बोरोवर और इन्वेस्टर के बीच में कोई एजेंट नहीं रहता। इस केस में बोरोवर एजेंट, इन्वेस्टर, ये आपके दिमाग में हमेशा बैठना चाहिए। तो ये प्राइमरी मार्केट है और ये सेकेंडरी मार्केट है, जैसे नाम भी बता रही है, ठीक है। फिर आती है ग्रीन bond. देखो अभी हम लोग bond के बारे में पढ़ रहे थे ना, bond के बारे में क्या समझ रहे थे हम लोग? ये समझ रहे थे कि कोई भी कंपनी, चाहे वो government हो या वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, उसे जब पैसे की जरूरत पड़ती है, जब उसे मनी की जरूरत पड़ती है तो वो लोन लेता है। लोन लेता है पब्लिक से, पब्लिक से लेता है, लोन लेता है पब्लिक से। पब्लिक से लोन लेने के बाद से क्या बनता है उसका bond, वो क्या इशू करता है, bond इशू करता है। तो फिर ये अच्छा, यहाँ पे पैसे की जरूरत ही क्यों पड़ती है? पैसे की जरूरत पड़ती है उसको अपने बिजनेस में, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट के लिए, अपने बिजनेस में इन्वेस्टमेंट के लिए। तो वो इन्वेस्टमेंट किसी भी तरीके का हो सकता है, वो अपने बिजनेस के लिए कर सकता है, वो अपने कंपनी को बढ़ाने के लिए, अपने फार्म हाउस को डेवलप करने के लिए, अपने घर को बनाने के लिए। वो उस इन्वेस्टमेंट में हम लोग नहीं जाएंगे, वो कई तरीके का इन्वेस्टमेंट होता है। लेकिन जब ये इन्वेस्टमेंट किसी इन्वायरमेंट से रिलेटेड स्पेसिफिक हो जाता है तो उसे बोलते हैं ग्रीन bond, ठीक है। इसका मतलब जो कंपनी है, जो गवर्नमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वो क्लियर कर देती है कि इस पैसे को हम लोग जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो सोलर सेल प्रोजेक्ट में करेंगे, सोलर पावर प्रोजेक्ट में करेंगे, हम इसे विंड पावर प्रोजेक्ट में करेंगे, विंड एनर्जी प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट में करेंगे, हम इसे डैम्स, डैम्स बनाएंगे, हम इसे ये करेंगे। जब इन्वायरमेंटल फोकस प्रोजेक्ट पे जब आप कैपिटल रेज करते हो, इसके लिए इस bond को ग्रीन bond बोलते हैं। इस ग्रीन bond में बहुत ही क्लियरली रहता है, इसे क्लाइमेट bond भी बोलते हैं, और इसका फिक्स्ड इनकम डिबेट रहता है। और इस तरह के bond जब आप लेने जाते हो, कोई भी कम, कोई भी यूजर जो है bond लेता है, तो इसमें टैक्स एग्जेम्पशन रहता है, जो कि इसको, इसकी एक यूएसपी है, एक ल्यूरिंग फैसिलिटी है, ये इसकी यूएसपी है। क्या है? क्यों? क्योंकि जब इसमें टैक्स एग्जेम्पशन होगा तो कोई भी यूजर आएगा उसको टैक्स का भी बेनिफिट मिलेगा और उसके पैसे भी, अ, जिस हैंड में रहेंगे वहां पे काफी लोअर रिस्क रहेगा, lower rate of interest hundred percent lower रहेगा। लेकिन अगर सो-, जैसे सोलर पावर है, आज से दस साल पहले किसी ने सोलर पावर प्रोजेक्ट में पैसे खर्च किए होंगे तो उसका आज के रेट में, क्योंकि सोलर पावर अब डे बाय डे ग्रो कर रहा है। अभी जैसे कुछ नासा का प्रोजेक्ट है या कुछ चांद पे प्रोजेक्ट चल रही है, इस तरह के प्रोजेक्ट जो भी आपको एनवायरमेंटल फोकस प्रोजेक्ट दिखाई दे रहे हैं, उसके प्रोजेक्ट पे अगर आपको फ्यूचर फोरकास्ट करके आपने उसमें इन्वेस्ट किया तो आपको उसमें फ-, दो, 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 दो फायदे हैं। उसमें दो दो फायदे, एक तो आपको वहाँ पर टैक्स रिबेट मिल गया, टैक्स एग्जेम्पशन हो गया उस अमाउंट का, और दूसरा आपको इसका इंटरेस्ट हो सकता है कि हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाए, ठीक है। तो ये रिस्क फैक्टर आपके साथ चलता रहता है, लेकिन green bond is the very secure bond. Okay, who can issue the green bond? World Bank, regional development bank, financial institution, government, other corporation. क्यों? क्योंकि यही जब जो है इनको क्लियरली एक्सप्लेन करना होता है ग्रीन bond का रजिस्टर करने के लिए कि ये जो पैसे आ रहे हैं, ये जो पैसे आ रहे हैं दस अरब या कुछ भी पैसे आ रहे हैं, हंड्रेड करोड़, टू हंड्रेड करोड़, फोर हंड्रेड करोड़, इसका इन्वेस्टमेंट हम किसी इन्वायरमेंटल फोकस प्रोजेक्ट में करेंगे, इन्वायरमेंटल फोकस प्रोजेक्ट में करेंगे, ठीक है। तो ये ग्रीन bond हो गया। तो अब आप यहाँ पे देखो कि अब हम लोगों ने क्लास ये जो कंप्लीट एक पहली जो स्लाइड है इसको कंप्लीट कर लिया है, और अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग पहुंचेंगे क्लास इलेवन से क्लास ट्वेंटी तक। तो सारे चीज़ें हैं इसमें इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो अभी हमने bond पढ़ा था ना, उसमें एक लिबोर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है।
इसका क्या रोल है लिबोर का और मिबोर का, ये सब हम लोग जब नाइनटीन्थ क्लास में पहुंचेंगे तब आपको एक्सप्लेन होगा। तो अभी जब आप क्या है ना, अभी जब आप पूरे ट्वेंटी सीरीज तक पहुंच जाओगे, वन टू ट्वेंटी सीरीज तक पहुंच जाओगे, तो आपका जो भी जो छोटे छोटे स्ट्रिंग्स हैं, अभी आपकी नॉलेज ऐसे इकट्ठे हो रही है, नॉलेज ऐसे इकट्ठे हो रही है, ठीक है, बाद में इसमें स्ट्रिंग्स जुड़ जाएगा तो आपकी पूरी पूरी बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस जो है रेडी हो जाओगे आप किसी भी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो तब तक कीप डूइंग वेल और test ambitiousbaba dot com को ज्वाइन कर लो, इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस है। तो इसको अगर आप लोगों ने अभी ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर ले और अपने ये ऐप डाउनलोड कर लें Daily Current Affairs पे। Till then keep doing well, thank you.